नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल next nine spiritual में और मैं हूं आपके साथ श्रुति। रोजाना की तरह हम फिर से हाजिर हैं अपना स्पेशल प्रोग्राम आज का rashifal लेकर, जहां हम आपको बताते हैं कि आज का दिन आपका किस प्रकार से रहने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। बता दें आपको कि rashifal का मनुष्य के जीवन में विशेष महत्व होता है, बहुत महत्व होता है rashifal का हमारे जीवन में। राशि के अनुसार व्यक्ति के स्वभाव और भविष्य से जुड़ी कई जानकारियां प्राप्त की जा सकती हैं। ग्रह और नक्षत्र की चाल के आधार पर ही rashifal का निर्माण किया जाता है। ग्रहों की चाल हमेशा बदलती रहती है, इसलिए हमारे दैनिक जीवन में घट रही घटनाएं भी हमेशा समान नहीं होती। आज उन्नीस मई बुधवार का शुभ दिन है और आज गणपति देवी की कृपा कुछ राशियों पर विशेषतः रहने वाला है, जिससे इनका भाग्य खुल जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं और बताते हैं क्या कहती है आपकी राशि। चलिए बताते हैं आपका rashifal और सबसे पहले शुरुआत करते हैं mesh rashi वालों से। mesh rashi वालों के लिए आज का दिन किस प्रकार से है? व्यक्तिगत तथा व्यवहारिक गतिविधियों में बेहतरीन व्यवस्था बनी रहेगी। नई नई जानकारियां हासिल करने में भी उचित समय व्यतीत होगा। अपने मनपसंद कार्यों में कुछ समय व्यतीत करने से मन प्रफुल्लित रहेगा और सकारात्मकता बनी रहेगी। चलिए बात करते हैं अगली राशि vrish rashi वालों के लिए आज का दिन किस प्रकार से है। निजी रिश्तों में सामंजस्य बनाए रखने में आपका विशेष योगदान रहेगा। पिछले कुछ समय में हुई गलतियों से आपको कुछ सीखने को मिलेगा और आप अपनी दिनचर्या में सकारात्मक सुधार भी लाएंगे। किसी प्रभावशाली व्यक्ति से मुलाकात सार्थक रहेगी। चलिए बात करते हैं अगली राशि। चलिए बात करते हैं अगली राशि mithun rashi वालों के लिए आज का दिन किस प्रकार से है। आप अपनी किसी हॉबी या हुनर को निखारने का प्रयास करें, इससे आपको खुशी मिलेगी और मानसिक रूप से खुशी महसूस होगी। आपका समझदारी पूर्ण व्यवहार और आचरण नकारात्मक परिस्थितियों में आपको मजबूत बनाकर रखेगा। बिजनेस संबंधी गतिविधियों में बहुत अधिक मेहनत के उपरांत ही कुछ सफलता मिलेगी। पार्टनरशिप संबंधी बिजनेस में छोटी मोटी बातों को नजरअंदाज करना ही उचित है। नजरअंदाज ना करने से संबंधों में खटास आ सकती है। युवा वर्ग अपने करियर को लेकर बहुत अधिक गंभीर रहेंगे। घर परिवार के प्रति भी आपका पूरा ध्यान और योगदान रहेगा। निकट संबंधियों के साथ वार्तालाप होगा और आपसी संबंधों में मजबूती आएगी। स्वास्थ्य के प्रति बिल्कुल भी लापरवाही ना बरतें। व्यवस्थित दिनचर्या तथा खान पान आपको स्वस्थ और सकारात्मक रखेंगे। योगा व मेडिटेशन को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। ज्यादा तली भुनी भोजन का सेवन ना करें। घर परिवार में खुशनुमा माहौल बना रहेगा, खुशी भरा माहौल रहेगा। चलिए बात करते हैं अगली राशि kark rashi वालों की। आज कोई अच्छा समाचार मिलेगा जिससे जिससे प्रसन्नता रहेगी। कड़ी मेहनत द्वारा सफलता मिलने से आप थकान को भूल जाएंगे। किसी प्रिय मित्र के साथ महत्वपूर्ण मुद्दे पर विचार विमर्श करने से किसी मुश्किल का समाधान मिलेगा।
प्रिंटिंग, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इत्यादि से जुड़े बिजनेस में सफलता हासिल होगी, परंतु ये समय किसी नए कार्य या भविष्य की योजनाओं को पूर्ण करने के लिए बिल्कुल भी अनुकूल नहीं है। पैसे का लेन देन भी स्थगित रखें। पति पत्नी आपसी सहयोग द्वारा घर की व्यवस्था को उचित बनाकर रखें। प्रेम प्रसंगों में किसी बात को लेकर मतभेद आ सकते हैं। स्वास्थ्य कुछ नरम रहेगा। तनाव की वजह से सिर दर्द, माइग्रेन की समस्या रह सकती है। कुछ समय बागवानी इत्यादि जैसे कार्यों में भी व्यतीत करें। घर परिवार में खुशनुमा माहौल बना रहेगा, खुशी भरा माहौल रहेगा, खुशनुमा माहौल रहेगा। योगा व मेडिटेशन को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। ज्यादा तली भुनी भोजन का सेवन ना करें। चलिए बात करते हैं अगली राशि singh rashi वालों के लिए आज का दिन किस प्रकार से है। आप फाइनेंस से जुड़े कार्यों को पूरा करने का प्रयास करें। समय अनुकूल है, आपको निश्चित ही सफलता मिलेगी। घर के किसी सदस्य की सलाह तथा मार्गदर्शन आपके लिए आशीर्वाद साबित होगा और आपका आत्मविश्वास बना रहेगा। बिजनेस में व्यवहार कुशलता से विपरीत परिस्थितियों को अनुकूल बनाने की कोशिश करेंगे, काफी हद तक सफल भी रहेंगे। सहयोगियों के साथ उचित संबंध बनाकर रखें, इससे कार्य क्षेत्र में उचित व्यवस्था बनी रहेगी। पति पत्नी किसी छोटी सी बात को लेकर वाद विवाद की स्थिति में पड़ सकते हैं। रिश्तों के बीच ईगो और गुस्से जैसी भावना ना लाएं। पिछले कुछ समय से चल रही स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतों में कुछ राहत मिलेगी। सकारात्मक बने रहें और मेडिटेशन ध्यान पर भी कुछ समय जरूर व्यतीत करें। योगा व मेडिटेशन को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। ज्यादा तली भुनी भोजन का सेवन ना करें। खुशनुमा माहौल रहेगा। चलिए बात करते हैं अगली राशि kanya rashi वालों के लिए आज का दिन किस प्रकार से है। किसी मित्र की सहायता से कोई उलझा हुआ कार्य बन सकता है जिसे असंतुष्टि का भाव रहेगा। जनसंपर्क और अधिक मजबूत होंगे। राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े लोगों का कोई कार्य आसानी से बन सकता है। कार्य क्षेत्र में स्थिति मंद ही रहेगी। उन्नति के लिए नए मार्ग और विकल्पों की तलाश करना जरूरी है। ऑफिस में आपका दबदबा कायम रहेगा। अधीनस्थ कर्मचारियों का भी पूर्ण सहयोग रहेगा। पारिवारिक वातावरण सुखद और मधुर रहेगा। प्रेम प्रसंगों के लिहाज से भी समय अनुकूल है। अपने ऊपर अत्यधिक कार्य का बोझ ना लें, इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर पड़ सकता है। अनिद्रा और बेचैनी जैसी समस्याएं भी रहेंगी। योगा व मेडिटेशन को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। ज्यादा तली भुनी भोजन का सेवन ना करें। घर परिवार में खुशनुमा माहौल बना रहेगा, खुशी भरा माहौल रहेगा, खुशनुमा माहौल रहेगा। चलिए बात करते हैं अगली राशि tula rashi वालों के लिए आज का दिन किस प्रकार से है। कोई भी कार्य बेहतरीन तरीके से करने के लिए पहले उसके बारे में योजना और प्रारूप अवश्य बनाएं। इससे आपको कोई भी निर्णय लेने में आसानी होगी। बिजनेस की गतिविधियां सामान्य रहेंगी। ध्यान रखिए कि किसी कर्मचारी की लापरवाही से नुकसान हो सकता है, इसलिए कार्यस्थल पर आपकी उपस्थिति होना जरूरी है। सरकारी तथा प्राइवेट जॉब में अतिरिक्त कार्यभार संभालना पड़ सकता है।
योगा व मेडिटेशन को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। ज्यादा तली भुनी भोजन का सेवन ना करें। घर परिवार में खुशनुमा माहौल बना रहेगा, खुशी भरा माहौल रहेगा, खुशनुमा माहौल रहेगा। चलिए बात करते हैं अगली राशि वृश्चिक राशि वालों के लिए आज का दिन किस प्रकार से है। विपरीत परिस्थितियों में भी आप सकारात्मक बने रहेंगे। आपका योजनाबद्ध तरीके से अपनी दिनचर्या व कार्यों को व्यवस्थित करना आपको अपना लक्ष्य प्राप्त करने में सहायक रहेगा। निजी संपर्कों के माध्यम से कोई महत्वपूर्ण समाचार भी मिल सकता है। चलिए बात करते हैं अगली राशि dhanu rashi वालों के लिए आज का दिन किस प्रकार से है। किसी नजदीकी संबंधी के साथ महत्वपूर्ण मुद्दे पर वार्तालाप होगा, जिससे कोई निर्णय लेने में आसानी होगी। ग्रह स्थिति आपकी दिनचर्या में कुछ विशेष परिवर्तन ला रही है। समय का उचित सदुपयोग करें। चलिए बात करते हैं अगली राशि makar rashi वालों के लिए आज का दिन किस प्रकार से है। इस चुनौतीपूर्ण समय में आप अपनी सूझबूझ व आत्मविश्वास द्वारा किसी भी परिस्थिति का सामना करने में समर्थ रहेंगे। पिछले कुछ समय से चल रही किसी चिंता से भी कुछ समय पठन पाठन और रुचिपूर्ण कार्यों में भी जरूर व्यतीत करें। चलिए बात करते हैं अगली राशि kumbh rashi वालों के लिए आज का दिन किस प्रकार से है। व्यस्तता के बावजूद आप परिवार तथा दोस्तों के साथ। चलिए बात करते हैं अगली राशि kumbh rashi वालों के लिए आज का दिन किस प्रकार से है। व्यस्तता के बावजूद आप परिवार तथा दोस्तों के साथ भी बेहतरीन समय व्यतीत करेंगे। घर की देखरेख तथा सुधार संबंधी गतिविधियों में भी व्यस्तता रहेगी। बच्चों के प्रति आपके द्वारा कोई लिया गया निर्णय बेहतरीन रहेगा। चलिए बात करते हैं अगली राशि meen rashi वालों के लिए आज का दिन किस प्रकार से है।
कुछ समय ज्ञानवर्धक तथा नई नई बातों की जानकारियां हासिल करने में भी व्यतीत करें, इससे आत्मविश्वास बढ़ेगा। कोई राजकीय कार्य किसी की मदद से निर्विघ्न पूरा हो सकता है। बच्चों की किसी परेशानी में उनका सहयोग करना उनके मनोबल को मजबूत बनाएगा। बता दें आपको कि हमें पूरी जानकारी वेबसाइट्स और अन्य जगहों से प्राप्त हुई है। ये जानकारी आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। next nine spiritual की रिपोर्ट।